Hello friends, welcome my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में मैंने टॉप 25 NTPC टारगेटेड क्वेश्चन लिया है और ये Geography के सभी क्वेश्चन मैंने लिए हैं 25 क्वेश्चन। अभी हाल ही में NTPC का exam होने वाला है तो उसी को टारगेट करते हुए मैंने ये सभी क्वेश्चन लिया है और ये सभी क्वेश्चन किसी न किसी exam में और खास करके प्रीवियस ईयर के exam में NTPC में ये क्वेश्चन आया हुआ है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले NTPC exam के लिए या फिर किसी अन्य exam के लिए। तो आइए देख लेते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। सभी के सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इन सभी क्वेश्चंस का पीडीएफ प्राप्त करना है तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, या फिर इसका भी मैंने पीडीएफ का भी लिंक दे रखा है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं सिंपली क्लिक करके, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। ओके, सबसे पहला क्वेश्चन है, भारतीय मानक समय आधारित है। तो भारतीय मानक समय आधारित है, किस पर आधारित है? तो देखिए option number C correct answer हो जाएगा, 82.5 डिग्री पूर्व देशांतर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार exam में ये पूछा गया है। भारतीय मानक समय आधारित है 82.5 डिग्री पूर्व देशांतर, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत का प्रमाणित समय उस स्थान का स्थानीय समय है जो स्थित है। तो भारत का प्रमाणित समय उस स्थान का स्थानीय समय है जो स्थित है इलाहाबाद के समीप। ठीक है, option number C correct answer हो जाएगा। अब देखिए भारत के जो, भारत में मैंने जो अभी आपको बताया कि 82.5 पूर्व देशांतर है, ये कहाँ से गुजरता है? तो इलाहाबाद के नैनी से होके गुजरता है। तो ये आपको याद रखना है। भारत का प्रमाणित समय उस स्थान का स्थानीय समय है जो स्थित है इलाहाबाद के समीप, यह इलाहाबाद के नैनी से गुजरता है, जो कि 82.5 डिग्री पूर्व देशांतर है, जैसा कि पहले क्वेश्चन में आप, मैंने आपको बताया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इंडियन स्टैंडर्ड टाइम और ग्रीनविच मीन टाइम में कितना अंतर है? तो इन, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम और ग्रीनविच मीन टाइम में कितना अंतर है? Option number C correct answer हो जाएगा, पाँच घंटे तीस मिनट, यानी कि साढ़े पाँच घंटे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार exam में पूछा गया है। तो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम और ग्रीनविच मीन टाइम में कितना अंतर है? साढ़े पाँच घंटे, यानी कि पाँच घंटे तीस मिनट का। अब देखिए जो ग्रीनविच मीन टाइम है तो यह इंग्लैंड के निकट शून्य देशांतर पर स्थित ग्रीनविच नामक एक काल्पनिक रेखा है, ये आपको याद रखना है। और इससे हमारा जो स्टैंडर्ड टाइम है ये साढ़े पाँच घंटे का अंतर है इससे, ये आपको याद रखना है। Option number C correct answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? Option number D correct answer हो जाएगा 15,200 किलोमीटर। ठीक है, option number D correct answer हो जाएगा। यहाँ पे पूछा गया है भारत का स्थलीय सीमा, तो भारत के स्थलीय सीमा की कुल लंबाई है 15,200 किलोमीटर। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत की तटरेखा की लंबाई है, तो यहाँ पे तटरेखा की बात की गई है, तो भारत की कुल तटरेखा की लंबाई कितनी है? Option number B correct correct answer हो जाएगा 7,516.5 किलोमीटर। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है? 7,516.5 किलोमीटर। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना है? तो भारत का जो क्षेत्रफल है विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना है, यह क्वेश्चन में पूछा गया है। तो option number B correct answer हो जाएगा 2.4%। ठीक है, भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना है? 2.4%। अब देखिए भारत जो है क्षेत्रफल के अनुसार देखें तो सातवां नंबर पे आता है, ये आपको याद रखना है। क्षेत्रफल की दृष्टि से जो स्थान है भारत का सातवां स्थान है। और भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है तो ये मैं आपको बता देता हूँ, ध्यान से सुनिएगा, बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। एक बार फिर से बता देता हूँ, बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, ये आपको याद रखना है, भारत का कुल क्षेत्रफल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। संपूर्ण भारत में कितने प्रतिशत भूभाग पर पर्वत और पहाड़ियों का विस्तार पाया जाता है? संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर पर्वत और पहाड़ियों का विस्तार पाया जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 29.3%, यानी कि 29.3%। तो संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर पर्वत और पहाड़ियों का विस्तार पाया जाता है? 29.3%, यानी कि 29.3%। तो option number C correct answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा का निर्धारण किसने किया? तो भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा का निर्धारण किसने किया? सर सिरिल रेडक्लिफ ने। ये आप, ये आपको याद रखना है, सर सिरिल रेडक्लिफ। रेडक्लिफ यहाँ पे होगा, जैसा कि नीचे जो दिखाई दे रहा है, रेडिकल नहीं है, रेडक्लिफ है। ठीक है, ये आपको याद रखना है, थोड़ा सा संशोधन कर लेना है। तो भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा का निर्धारण किसने किया? सर सिरिल रेडक्लिफ ने, ये आपको याद रखना है। Option number C correct answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है, भारत के कितने राज्य समुद्र के किनारे पर हैं? तो भारत के जो कितने राज्य हैं जो समुद्री किनारे पे हैं, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो भारत के कुल 9 राज्य हैं जो कि समुद्र के किनारे पे हैं। कौन कौन से हैं, ध्यान से सुनिएगा। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। कौन कौन सा है एक बार फिर से बता देता हूँ। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। ये जो भारत के 9 राज्य हैं समुद्र के किनारे पर है। ठीक है, option number C correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है। तो भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? वो है Gujarat. Option number B correct answer हो जाएगा। कितनी लंबाई है इसकी, जो कि तटरेखा की लंबाई यहाँ पे मैं बता रहा हूँ आपको, तो 1214.7 यानी कि 1214.7 किलोमीटर। और सबसे कम किसका तटरेखा वाला राज्य है, कौन सा, किस राज्य का तटरेखा सबसे कम है भारत में, वो है गोवा का, ये आपको याद रखना है। तो सबसे अधिक आपसे पूछा जाए कि भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है, तो वो है गुजरात, जिसकी लंबाई मैंने यहाँ पे आपको बताया। और सबसे कम लंबी तटरेखा वाला राज्य है गोवा। तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? उत्तर प्रदेश से, ठीक है। Option number B correct answer हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। देखिए कर्क रेखा जो है भारत के कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है, ठीक है। कौन कौन से राज्य हैं? गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, झारखंड और मिजोरम। ये कुल आठ राज्य हैं जिनसे होकर कर्क रेखा गुजरती है, ये आपको याद रखना है, जिनमें से उत्तर प्रदेश नहीं है। तो option number B correct answer हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। आदम का पुल निम्नलिखित में से किन दो देशों के मध्य स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आदम का पुल निम्नलिखित में से किन दो देशों के मध्य स्थित है? भारत और Sri Lanka. Option number C correct answer हो जाएगा, भारत और श्रीलंका। देखिए आदम के पुल को ही राम सेतु पुल कहा जाता है, या फिर कह लीजिए राम सेतु पुल को ही आदम का पुल कहा जाता है, ठीक है। ये दोनों ही नाम आपको याद रखना है। कहीं कहीं आपसे पूछा जाएगा कि राम सेतु पुल को क्या कहा जाता है, आदम का पुल राम सेतु पुल को ही कहा जाता है, जो कि भारत एवं श्रीलंका के मध्य स्थित है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डंकन पास किसके बीच स्थित है? तो डंकन पास जो कि एक जल संधि है, ये कहाँ पे स्थित है? तो देखिए option number C correct answer हो जाएगा, दक्षिणी अंडमान एवं छोटा अंडमान। ये आपको याद रखना है, डंकन पास एक जल संधि है जो कि दक्षिणी अंडमान एवं छोटा अंडमान के बीच स्थित है, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली जल राशि है, यानी कि जल संधि है। भारत को, भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली कौन सी जल राशि है? ऑप्शन ए ग्रेट चैनल, दूसरा ऑप्शन है आठ डिग्री चैनल, पाक जल संधि और दस डिग्री चैनल। तो देखिए option number C correct answer हो जाएगा। भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली जलराशि है पाक जल संधि। ओके, क्वेश्चन है, भारतीय क्षेत्र में दो, स्थित दो ज्वालामुखी द्वीप है। तो भारतीय क्षेत्र में स्थित दो ज्वालामुखी द्वीप कौन कौन से हैं? वो है बैरन एवं Narcondam. Option number C correct answer हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, बैरन एवं नारकोंडम जो कि भारतीय क्षेत्र में स्थित दो ज्वालामुखी द्वीप हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। स्वतंत्रता से पूर्व कौन सा भारतीय क्षेत्र काला पानी के नाम से जाना जाता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्वतंत्रता से पूर्व भारतीय क्षेत्र का, भारतीय क्षेत्र काला पानी के नाम से जाना जाता था, कौन सा क्षेत्र था? तो देखिए option number B correct answer हो जाएगा, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। इसे क्यों कहा जाता था काला पानी का, का नाम दिया गया था, यानी क्यों इसे कहा जाता था काला पानी? अंग्रेजों के द्वारा स्वतंत्रता सेनानियों को कैद करने के लिए एक सेलुलर जेल बनाई गई थी, जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर में बनी थी, ये आपको याद रखना है। और इसे ही काला पानी के नाम से जाना जाता था, क्योंकि ये सैनिकों को सेलुलर जेल बनाई गई थी, वहाँ पे कैद करके रखा जाता था, इसलिए इसे काला पानी के नाम से जाना जाता था, ये आपको याद रखना है, स्वतंत्रता से पूर्व। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्षद्वीप में कितने द्वीप समूह है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लक्षद्वीप में कितने द्वीप समूह है? छत्तीस द्वीप समूह है, thirty six. Option number C correct answer हो जाएगा। लक्षद्वीप भारत का एक द्वीप समूह है, ये आपको याद रखना है, जो भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश भी है, ये अभी आपको याद रखना है। इनमें कुल कितने द्वीप समूह है? छत्तीस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वर्तमान में भारत के किस स्थान को सफ़ेद पानी के नाम से जाना जाता है? तो वर्तमान में भारत के किस क्षेत्र, किस स्थान को सफ़ेद पानी के नाम से जाना जाता है? सियाचिन को। Option number D correct answer हो जाएगा। सियाचिन ग्लेशियर को सफ़ेद पानी के नाम से जाना जाता है और यह हिमालय के पूर्वी काराकोरम पर्वतमाला में भारत पाक नियंत्रण के पास एक ग्लेशियर है, ये आपको याद रखना है। और यह विश्व का दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशियर है, ये अभी ये भी आपको याद रखना है। सियाचिन ग्लेशियर विश्व का दूसरा बड़ा ग्लेशियर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। किस भारतीय राज्य की सीमा सर्वाधिक राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है? तो किस भारतीय राज्य की सीमा सर्वाधिक राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है? तो देखिए option number C correct answer हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। कुल आठ राज्यों को ये स्पर्श करती है। कौन कौन से राज्य हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। पहले आप जान लीजिए कि कुल आठ राज्यों को स्पर्श करती है और एक केंद्र शासित प्रदेश को स्पर्श करती है जो कि उत्तर प्रदेश है। कौन कौन से राज्य है मैं आपको पहले बता देता हूँ। उत्तराखंड, हिमालय सॉरी हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार और झारखंड। एक बार फिर से बता देता हूँ, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार और झारखंड। ये कुल आठ राज्यों को स्पर्श करता है उत्तर प्रदेश राज्य है और एक केंद्र शासित प्रदेश को स्पर्श करता है जो कि दिल्ली है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। शिव समुद्रम किस नदी द्वारा बनाया गया द्वीप है? तो शिव समुद्रम किस नदी द्वारा बनाया गया द्वीप है? कावेरी नदी द्वारा। Option number D correct answer हो जाएगा। और ये किस राज्य में है? कर्नाटक में है, ये आपको याद रखना है, कर्नाटक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हिमालय पर्वत एक मुख्य प्रकार है। तो हिमालय पर्वत एक मुख्य प्रकार है वलित पर्वत का। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। हिमालय पर्वत एक मुख्य प्रकार है वलित पर्वत का। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? तो विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? Mount Everest. Option number C correct answer हो जाएगा। कई बार इसकी ऊंचाई पूछ लिया जाता है, कितना ऊंचाई है? 8848, ये आपको मीटर में बताना है, ठीक है। 8848 मीटर ये इसकी ऊंचाई है माउंट एवरेस्ट की, जो कि विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी है। तो भारत में हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी है Kanchenjunga. Option number C correct answer हो जाएगा। और इसकी कुल कितनी ऊंचाई है? 8586 यानी 86 ये मीटर में है, ठीक है। तो 8586 मीटर। और देखिए जो कंचनजंगा है जो कि भारत में हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी है, विश्व की तीसरी ऊंची चोटी है, ये आपको याद रखना है। विश्व की तीसरी ऊंची चोटी, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। किस हिमालय चोटी को सागर माथा कहते हैं? इंपॉर्टेंट है।
किस हिमालय चोटी को सागर माता कहते हैं? माउंट एवरेस्ट को। Option number C correct answer हो जाएगा। ये देखिए ने, इसे नेपाल में सागर माता के नाम से जाना जाता है, ये भी आपको याद रखना है। अगर ये आपसे पूछा जाता है कि माउंट एवरेस्ट को कहाँ पर सागर माता के नाम से जाना जाता है, तो इसे नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है, ये आपको याद रखना है माउंट एवरेस्ट को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हिमालय पर्वत की एक श्रेणी आराकानोमा, या एक बार फिर से पढ़ लेते हैं, आराकानयोमा, जो कि थोड़ा काफ़ी डिफरेंट नाम है। तो हिमालय पर्वत की एक श्रेणी आराकानयोमा कहा जाता है, किसको कहा जाता है? म्यांमार को। Option number B correct answer हो जाएगा। जो आराकानयोमा है यह भारत और म्यांमार की सीमा निर्धारण करता है, ये आपको याद रखना है, जो कि पर्वत श्रेणी है एक, ठीक है। और इसे इसका दूसरा नाम क्या है ये भी आपको याद रखना है, रखाइन पर्वत, ठीक है, रखाइन पर्वत, जो कि आराकानयोमा पर्वत का दूसरा नाम है। इसे रखाइन पर्वत माला भी कहा जाता है और ये भारत और म्यांमार की सीमा का निर्धारण करता है, तो ये आपको याद रखना है। तो देखिए सभी के सभी क्वेश्चन पूरे हो गए। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद है तो ज़रूर से वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी हम कोई अगली वीडियो अपलोड करें उसका अपडेट सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Have a nice day.